हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Sports Hour पे। मैं हूं आपके साथ सपना दानू। IPL 2024 की तैयारियां शुरू हो गई है, जिसके लिए IPL 2024 के लिए Mini Auction कल यानी कि 19 दिसंबर को दुबई में होने वाली है। ऐसा पहली बार आईपीएल की हिस्ट्री में होगा जब नीलामी विदेश में होगी, यानी कि खिलाड़ियों पर बोली इस बार विदेश में लगाई जाएगी। भारतीय समय अनुसार देखें तो दोपहर एक बजे ये Mini Auction शुरू होगा, जिसके लिए आईपीएल Governing Council ने 333 खिलाड़ियों को शॉर्टलिस्ट किया है और कुछ दिन पहले आईपीएल Governing Council ने वो लिस्ट जारी की थी जिसमें सभी 333 खिलाड़ियों का नाम है। इसमें 214 इंडियन Players हैं जबकि 119 Overseas Players है, यानी कि विदेशी Players है। लेकिन किस्मत किन खिलाड़ियों की खुलेगी ये तो कल ही पता चलेगा, क्योंकि IPL 2024 के लिए सभी 10 टीमों के पास कुल 77 खिलाड़ियों की ही जगह है, यानी कि सिर्फ 77 खिलाड़ियों पर ही 10 Franchise बोली लगा सकती है। चलिए बात करते हैं किस टीम के पर्स में कितने पैसे हैं, कितने खिलाड़ी वो खरीद सकते हैं और भी तमाम चीजें। सबसे पहले बात करते हैं csk की। आप देखिए csk के पास अभी टोटल जो है 19 Players हैं, पांच Overseas Player इनके पास है। अगर Leftover Amount, अमाउंट जो कि आ, अभी इस वक्त हम बात कर रहे हैं कि पर्स में जिसके पास सबसे ज़्यादा पैसे हैं उसी की उसी का जो है कल आईपीएल Mini Auction में दबदबा रहने वाला है। और csk के पर्स में है 31.4 करोड़ रुपीस और Vacant Seat जो है छः है, यानी कि छः खिलाड़ियों को csk खरीद सकती है कल, जो इनके पास 31.4 करोड़ रुपीस है उसमें से वो छः खिलाड़ी खरीद सकते हैं, जिसमें से तीन Overseas Players, यानी कि छह खिलाड़ियों में से तीन Overseas Players ये खरीद सकते हैं। अब वो csk पे डिपेंड करता है कि वो Overseas Players को चुनते हैं या फिर इंडियन प्लेयर को। अब आते हैं दूसरी टीम जो है, जो कि दिल्ली कैपिटल्स है। दिल्ली कैपिटल्स के पास अभी जो है 16 Players हैं और उसमें से चार Overseas Players हैं। अगर अमाउंट की जो हम बात करें, दिल्ली कैपिटल्स के पास है अट्ठाईस दशमलव नौ पाँच करोड़ रुपए। Vacant Seat है इनके पास नौ, जिसमें से ये चार ओवरसीज खिलाड़ी खरीद सकते हैं। अब आते हैं gujarat titans. gujarat titans जो कि इस बार देखा जा रहा है कि सबसे ज्यादा जो पैसा है वो gujarat titans के पर्स में है और gujarat titans में आपको काफी कुछ बदलाव भी देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि gujarat titans की शुरुआत अगर देखें तो हार्दिक पांड्या जिस तरीके से वहां से गए हैं mumbai indians में, तो शुरुआत आपको बदल बदलाव के साथ नजर आया है gujarat titans के साथ और कल देखना होगा कि क्या कुछ बदलाव आते हैं। सत्रह Players अभी तक gujarat titans के पास है। बात करें Overseas Players की तो सत्रह में से छह Overseas Players इनके पास है। अगर रकम की बात करें तो 38.15 करोड़ गुजरात की पर्स में रकम है, जो कि इस ipl auction में जो है सबसे ज्यादा रकम gujarat titans के पास है। Vacant Seat इनके पास आठ है, जिसमें से ये दो Overseas Players आसानी से खरीद सकते हैं। अब आते हैं केकेआर, कोलकाता नाइट राइडर्स, जो कि चौथी टीम है। तेरह Players अभी तक इनके पास है, उनमें से चार Overseas Players हैं। बत्तीस दशमलव सात करोड़ रुपए की रकम इनके पर्स में है। और अगर Vacant Seat की बात करें तो बारह सीट इनके पास है और चार Overseas Players ये केकेआर जो है खरीद सकती है। अब पांचवी टीम पर आते हैं Lucknow super giants. Lucknow super giants का अगर हम देखें तो सबसे कम रकम इस Auction में लखनऊ के पास ही है, यानी कि केएल राहुल की कप्तानी वाली टीम के पास सबसे कम रकम है। उन्नीस Players इनके पास अभी तक है और छह इनके उन्नीस में से छह Overseas Players हैं। रकम इनके पर्स में है थर्टीन पॉइंट वन फाइव करोड़, जिसमें से छह जो है इनके पास अतिरिक्त सीटें हैं और उसमें से छह में से ये दो Overseas Players खरीद सकते हैं। अब आते हैं mumbai indians, माफ करिएगा, mumbai indians के पास आते हैं। mumbai indians, यहाँ पे भी बहुत कंट्रोवर्सी जो है शुरुआत से ही mumbai indians के साथ रही है। जिस तरीके से mumbai indians ने रोहित शर्मा की कमान जो है हार्दिक पांड्या के हाथ में सौंप दी है, अब देखना जबरदस्त होगा, दिलचस्प होगा कि mumbai indians कल क्या फैसले लेती है। कल के बाद आपको mumbai indians में काफी कुछ बदलाव देखने को मिल सकते हैं। बात करें अगर Total Players की तो सत्रह Players mumbai indians के पास इस वक्त हैं, जिसमें से चार Overseas Players हैं। और पर्स की अगर इनके बात करें तो 17.75 करोड़ रुपीस इनके पास है। Vacant Seat है इनके पास आठ, जिसमें से चार Overseas Players ये खरीद सकते हैं। यानी कि अगर चार Overseas Players के साथ mumbai indians कल जाना चाहती है तो वो आसानी से जा सकती है, बाकी इंडियन जो है खिलाड़ियों को ये खरीद सकते हैं। अब आते हैं सातवें टीम पे, जो कि है Punjab Kings. Punjab Kings में भी देखना होगा कि क्या कुछ यहाँ पर बदलाव आते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे Players हैं जिनको इनसे जो है जोड़ा जा रहा है, इस Franchise से जोड़ा जा रहा है। सत्रह Players अभी तक इनके पास हैं और छह विदेशी Players अभी तक, सत्रह में से छह विदेशी Players हैं। पर्स की बात करें तो 29.1 करोड़ रुपीस इनके पर्स में है। आठ खिलाड़ी ये खरीद सकते हैं और जिसमें से दो, सिर्फ दो Overseas Players ही ये खरीद सकते हैं। अब आते हैं आरसीबी।
विराट कोहली के फैंस के लिए कल देखना होगा कि क्या कुछ विराट कोहली की इस टीम में बदलाव देखने को मिल, मिलने वाला है। 19 Players अभी तक इस टीम के पास है, जिसमें से 5 Overseas Players हैं। तेईस दशमलव दो पाँच इनके पर्स में रकम है और जो है 6 Vacant Seat है, 6 में से 3 ये जो है Overseas Players को आरसीबी खरीद सकती है, यानी कि 3 Overseas Players खरीदने के इनके पास चांसेस हैं। अब आते हैं आ, राजस्थान, नौवीं टीम पर आते हैं। राजस्थान के पास जो है सत्रह जो है Players अभी तक है, जिसमें से पाँच Overseas Players हैं। 14.5 करोड़ रुपीस इनके पर्स में है। आठ सीटें इनके पास अभी खाली है, जिसमें से तीन, आठ में से तीन जो है ये Overseas Players खरीद सकते हैं। अब आते हैं आखिरी टीम पे, सनराइजर्स हैदराबाद। 19 खिलाड़ी अभी तक इनके पास है, जिसमें से पांच Overseas Players है। चौंतीस करोड़ रुपए ही इनके पास है, यानी कि इनके पर्स में है, और जिसमें से इनके पास जो अतिरिक्त सीटें हैं, इनके पास Vacant Seat है वो है छः, जिसमें से छः खिलाड़ियों में से ये जो है तीन Overseas Players के साथ जा सकते हैं। ये रही अभी तक जो हमने आपको बताया कि 10 टीमें हैं, सबसे ज्यादा रकम जो है gujarat titans के पास है और सबसे कम लखनऊ सुपर जायंट्स के पास है। यानी कि gujarat titans के पास पर्स में सबसे ज्यादा अड़तीस दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए बचे हैं, यानी कि ये टीम नीलामी में सबसे ज्यादा पैसे खर्च कर सकती है, जबकि लखनऊ सुपर जायंट्स के पर्स में सबसे कम तेरह दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए बचे हैं। साथ ही आपको बता दूं 333 खिलाड़ियों की जो ये लिस्ट है उसमें 23 Players ऐसे हैं जिनका बेस प्राइस दो करोड़ रुपए है, जबकि 13 खिलाड़ियों का बेस प्राइस एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए रखा गया है। इनके अलावा एक करोड़ पचहत्तर लाख, पचास लाख, चालीस लाख, तीस लाख और बीस लाख रुपए बेस प्राइस वाले भी खिलाड़ी इस लिस्ट में शामिल हैं। खैर, देखना होगा कल यानी 19 दिसंबर को किन खिलाड़ियों पर Franchise अपना दांव लगाती है, किन खिलाड़ियों की किस्मत पलटने वाली है कल। कल हम भी आपको तैयार मिलेंगे और आप भी तैयार रहिएगा IPL 2024 के लिए इस Mini Auction के लिए, क्योंकि काफ़ी मज़ेदार ये ऑक्शन होने वाला है। बहरहाल इस खबर में बस इतना ही। आपका इस खबर को लेके क्या कुछ कहना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।